नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है सैमसंग गैलेक्सी डिवाइस। दोस्तों, अगर आपने अपने सैमसंग के फोन को वन you I six में अपडेट कर लिया है और अगर आप अपने फोन में कोई भी इशू फेस कर रहे हो तो आपको उसे कैसे सोल्व करना है हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो जब भी आप कोई भी मेजर एंड्रॉइड अपडेट इंस्टॉल करते हो आपके फोन में तो आपके फोन में देखने मिलती है चार टाइप की इश्यूज। परफॉर्मेंस इशू मतलब कि आपका फोन स्लो हो चुका है, लैग कर रहा है, आपका फोन यूज करने के दौरान हीटअप हो रहा है। बैटरी इशू, काफी जल्दी आपके फोन में बैटरी ड्रेन हो रही है। इसके अलावा आपका जो फोन है काफी स्लोली चार्ज हो रहा है। नेटवर्क इशू मतलब कि आपके फोन में फाइव जी का नेटवर्क शो नहीं कर रहा है या आप अपने फोन में फाइव जी का यूज नहीं कर पा रहे हो। और फोर्थ है ऐप इशू, मतलब कि अगर आप किसी भी ऐप को ओपन करोगे तो ओपन होगा नहीं, या अगर ओपन होता है तो क्रैश हो जाएगा। इस तरीके से इशू आपको देखने मिलेंगे। तो इनमें से अगर आप अपने फोन में कोई भी इशू फेस कर रहे हो तो आपको अपने फोन में परफॉर्म करनी है ये पांच चीजें। इसके बाद आपके फोन में जो भी इश्यूज होंगी वो सोल्व हो जाएंगी। लेकिन इतना करने पे भी अगर आपके फोन में जो इशू है सोल्व नहीं होती तो आपको फिर करना है एंड में एक लास्ट स्टेप। तो सबसे पहले हम देखेंगे आपको कौन से पांच स्टेप्स करने हैं, उसके बाद आपके फोन में जो भी इश्यूज है वो सोल्व हो जाएंगे। तो मान लीजिए आपने अपने फोन में अपडेट को इंस्टॉल कर लिया है, उसके तुरंत बाद आपको ओपन करना है प्ले स्टोर को। फिर आपको अपने प्रोफाइल आइकन पे टैप करना है, मैनेज ऐप्स एंड डिवाइसेस पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा अपडेट का ऑप्शन, आपको यहाँ पे मिलेगा सी डिटेल, इस पे टैप कीजिए। इनमें से आप जिस किसी ऐप्स को यूज करते हो उन सभी को करना है आपको अपडेट, तो मैं सभी को करूंगा अपडेट। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जिनका अपडेट आपको यहाँ पे शो नहीं करेगा, तो आपको जाना होगा स्टोर में। यह रहा गैलेक्सी स्टोर, इसे ओपन कीजिए, मेनू पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा अपडेट्स, इस पे टैप कीजिए। अब आपको यहाँ से उन ऐप्स को करना है अपडेट। तो जो भी ऐप्स आप यूज करते हो और जिन किसी ऐप्स के लिए अपडेट अवेलेबल है उन सभी ऐप्स को आपको करना है अपडेट इस तरीके से। फिर आपको रिसेट करना होगा ऐप्स के प्रेफरेंसेस को, तो आपको जाना होगा सेटिंग्स में, ऐप्स में, और यहाँ पे अगर आप मेनू पे टैप करोगे तो ये रहा रिसेट ऐप प्रेफरेंसेस, इस पे टैप कीजिए। तो अगर आप करोगे रिसेट तो सभी ऐप्स का डेटा रिसेट हो जाएगा, मतलब कि यहाँ पे आप देख पा रहे हो इस तरीके से डेटा रिसेट हो जाएगा। मतलब कि जैसे आपने पहली बार उसे इंस्टॉल किया था नए तरीके से अब आप उसे यूज कर पाओगे, हालांकि आपका डेटा डिलीट नहीं होगा। तो आपको करना है रिसेट। तो ऐप्स के प्रेफरेंसेस को हमने रिसेट कर दिया है। अब मान लीजिए आप किसी ऐप में ऐप इशू को फेस कर रहे हो, मतलब कि कोई ऐप आप चाहते हो ओपन करना लेकिन ओपन नहीं हो रहा है, या अगर ओपन होता है तो बाद में क्रैश हो जाता है इस तरीके से। तो मान लीजिए आप किसी ऐप में इस इशू को फेस कर रहे हो, मतलब कि मान लीजिए माई फाइल्स के लिए ऐसी इशू को फेस कर रहे हो, तो ये ऐप जो है ठीक से काम नहीं कर रहा है, तो आपको इस पर लॉन्ग टैप करना है, फिर आई पे टैप करना है, यहाँ पे होगा स्टोरेज का ऑप्शन, टैप कीजिए और ये जो है क्लियर डेटा, आपको इस पर टैप करना है, डिलीट पे टैप कीजिए, फिर आपको बैक आना है और यहाँ पे है फोर स्टॉप, इस पर टैप कीजिए, ओके कीजिए, फिर आपको इसे क्लोज करना है। दोबारा अगर आप उसे ओपन करोगे उस ऐप को तो अभी ठीक से ओपन होगा, कोई भी इशू आपको देखने नहीं मिलेगी इस ऐप में।
लेकिन मान लीजिए आपके फोन में सिस्टम ऐप क्रैश कर रहे हैं, जैसे कि फोटो एडिटर या मल्टी कंट्रोल या वन you I home. जैसे कि आप गौर करोगे तो यहाँ पे वन you I home का कोई भी आइकन नहीं है, यहाँ पे आइकन नहीं मिलेगा आपको। तो ऐसे सिस्टम ऐप्स को रिपेयर करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, ऐप्स में, फिल्टर के आइकन पे टैप कीजिए और यहाँ पे आपको शो सिस्टम ऐप्स को ऑन करना है, ओके करना है और आपको यहाँ पे सर्च करना है जैसे कि वन you I home, तो आपको यहाँ पे सर्च करना है सेम तरीके से और ये रहा one U I home, tap कीजिए, जाइए स्टोरेज में और आपको सेम करना है यहाँ पे क्लियर डेटा और उसके बाद फिर आपको करना है फोर्स स्टॉप। अब मान लीजिए आप अपने फोन में बैटरी इशू को फेस कर रहे हो तो आपको क्या करना है, आपको जाना है डायलर में, डायल कीजिए star hash nine nine zero zero hash. फिर यहाँ पे ओपन होगा ये सिस्टम डंप का पेज और इसमें है डिलीट डंप स्टेट लॉक कैट, आपको इस पर टैप करना है और इसे करना है डिलीट, ओके कीजिए। नीचे आइए और यहाँ पे होगा बैटरी स्टेट्स रिसेट, इस पर टैप कीजिए। यहाँ पे मिलेगा डन का मैसेज, फिर आपको करना है एग्जिट। फिर आपको करना है पांचवा स्टेप्स जो कंपलसरी है, जिसे आपको करना ही है आपके फोन में, और ये है वाइप कैश पार्टीशन। तो इस स्टेप के लिए आपको करना है अपने फोन को पावर ऑफ, तो हम करेंगे इसे पावर ऑफ। फिर आपको अपने फोन को कनेक्ट करना है किसी और मोबाइल के साथ या किसी भी लैपटॉप, कंप्यूटर, टीवी या फिर बीटी स्पीकर के साथ। तो मैं कनेक्ट करूंगा अपने फोन को किसी और मोबाइल के साथ, तो आपको यू एस बी केबल का यूज करना है। फिर आपको अपने फोन में मिलेगा इस तरीके से बैटरी परसेंटेज एनिमेशन के साथ। एनिमेशन शो करने पे आपको करना है पावर बटन और वॉल्यूम अप पे लॉन्ग प्रेस, दोनों को एक साथ प्रेस कीजिए, पावर बटन और वॉल्यूम अप। फिर आपके फोन में होगा वाइब्रेशन, फिर आपको अपनी उंगली को करना है रिलीज। इसे कहते हैं रिकवरी मोड। तो आपको वॉल्यूम अप या डाउन को यूज करना है नेविगेट करने के लिए ऊपर नीचे। तो आपको नीचे आना है, तो हम करेंगे वॉल्यूम डाउन, प्रेस कीजिए उस पर और आपको आना है वाइप कैश पार्टीशन। कंफर्म करने के लिए आपको पावर की पे प्रेस करना है। फिर से कंफर्म करने के लिए नीचे आइए एस पे वॉल्यूम डाउन के जरिए और फिर आपको करना है पावर की पे प्रेस एस करने के लिए। और फिर आपको नीचे आना है, लास्ट में होगा रिपेयर ऐप्स का ऑप्शन, तो नीचे आइए रिपेयर ऐप्स पे और फिर पावर की पे प्रेस कीजिए। अब आपका फोन होगा रिस्टार्ट और आपके सभी ऐप्स हो जाएंगे रिपेयर। तो मेरा फोन रिस्टार्ट हो चुका है। तो जो भी सॉफ्टवेयर इश्यूज होंगे आपके फोन में वो सभी सॉल्व हो जाएंगे अगर आप इतने पांच स्टेप्स करोगे तो। लेकिन आपके फोन में अगर कोई भी हार्डवेयर इशू होता है तो आपको विजिट करना होगा सर्विस सेंटर में। लेकिन इतना करने पे भी अगर आपके फोन में जो सॉफ्टवेयर इश्यूज है सॉल्व नहीं होते तो आपको फिर एंड में करना होगा फैक्ट्री रिसेट। तो आपके फोन को करना होगा फॉर्मेट। तो आपको जाना होगा सेटिंग्स में, जनरल मैनेजमेंट में और यहाँ पे होगा रिसेट का ऑप्शन, टैप कीजिए और नीचे आपको मिलेगा फैक्ट्री डेटा रिसेट, आपको इस पर टैप करना है।
इसे करने का और एक तरीका है जिसे कहते हैं हार्ड रीसेट। तो आपको जाना होगा रिकवरी मोड में, जैसे हमने बताया था। रिकवरी मोड में जाकर आपको परफॉर्म करना है वाइप डेटा। उसके बाद आपका फोन हो जाएगा हार्ड रीसेट। हालांकि अगर आप करोगे अपने फोन को रीसेट तो आपके फोन में जो भी डेटा होगा वो सभी हो जाएगा डिलीट। इसलिए आपको सबसे पहले बैकअप लेना होगा। तो बैकअप लेने के बाद आप अपने फोन को फिर रीसेट कर सकते हो। तो आप भी अगर अपने सैमसंग के फोन में वन you I six के बाद कोई भी सॉफ्टवेयर इशू फेस कर रहे हो तो आपको इस तरीके से उसे सॉल्व करना है। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।